हलो एवरीवन, वेलकम तो टूट आफेर्स, इस वीडियो में बात करेंगे 11 से 15 जुन तक की बीच का करेंट आफेर्स डेली विकली करेंट आफेर्स का सीरीज अब चलाए जारे चैनल पे तो 1 से 5 जुन के एक वीडियो आएं, फिर 6 से 10 जुन तक का एक वीडियो आया और ये 3rd पार्ट है, जुन करेंट आफेर्स, मंधली करेंट आफेर्स का जो ये 3rd पार्ट है इसे आप डेली विकली कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बात होगा 11 से 15 जुन तक की बीच का करेंट आफेर्स इसके दो वीडियो पहले हैं, उन दोने वीडियो को आप जरूर देखें, उन दोने वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है जुन के 1st 10 जुन का करेंट आफेर्स, दो अलग अलग पार्ट में उस वीडियो को आप जरूर देखें तो इस वीड़े में बात करेंगे 11 से 15 जुद तक के बीच का current affairs तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं फर्स्ट कोश्चन है इंडेल्स मेड इन इंटरनेशनल क्रूज वेजल MV EMPRESS फ्लाग ओफ बाइ सर्बनन सोनवाल फ्रॉम विच पोर्ट तो भारत का जो पहला बनाया गया क्रूज वेजल है इंटरनेशनल क्रूज वेजल इसका नाम है MV EMPRESS ये किस पोर्ट से किस बंदरगास से फ्लाग ओफ किया गया बाइ मिनिस्ट्री ओफ पोर्ट शिपिंग जिनका नाम है सर्बनन सोनवाल तो इसका हम बात करेंगे इसका सही जवाब होगा Option A, चन्नेई पोर्ट से इसको फ्लाग डॉफ किया गया जो इंडे का क्रूज वेजल इसका नाम है MV EMPRESS इसके बारे में डिटेल देखते हैं फ्लाग डॉफ बाइ मिनिस्टर ओफ पोर्ट शिपिंग वाटर वेज MV EMPRESS रॉम चिन्नेई पोर्ट तो श्री लंका कहां के लिए ये फ्लाग डॉफ किया गया श्री लंका के लिए श्री लंका के तीन पोर्ट पे ये जाएगा हेंबा टॉंट है जिसका नाम है त्रीकोनोमैली और कांके कांतूरी इस तीनों पोर्ट पे ये जाएगा जिसका नाम है MV EMPRESS बिल्ट अट दो कॉस्ट अफ 17.21 करोड और इसका जो कैरिंग कैपैसिटी है वो 3,000 पैसेंजर्स का है कैरिंग कैपैसिटी इसका 3,000 पैसेंजर्स का है अब इसी से रिलेटेड मतलब इसी विक का जो दूसरा निवस है Ministry of Port Shipping Waterways से रिलेटेड है सरबनल सोनोवाल अल्सो लॉंच्ट सागर समरिद्धी मतलब कि जो कंटेनर और पोर्ट से रिलेटेड है सागर समरिद्धी फोर ड्रेजिंग प्रोसेस लोडिंग अन्लोडिंग रियल टाइम डेटा एंड ड्रेजर मॉनिटरिंग करने के लिए एक निवस और है माई महिने से Ministry of Port Shipping Waterways से M.O.P.S.W.A. के Ministry of Port Shipping Waterways awarded सागर स्रिष सम्मान Award to विशाखा पतनब पोर्ट अथोरेटी for the best performance during fiscal year 22-23 तो विशाखा पतनब पोर्ट जो है इसको सागर स्रिष सम्मान मिला था माई के महिना में इस मंत्राले के द्वारा तो ये भी आपको याद रखना क्योंकि ये related news था इसलिए मैंने इस लास्ट वाले news को भी consider किया तो इसका सही आंसर होगा MVM Press जिसे चन्नाई पोर्ट से flagged off किया गया स्रिलंका के लिए नेक्स्ट कोश्चन है इसका सही आंसर होगा option B Mumbai इसका आंसर होगा Mumbai Public Transport and Electric Supply Public Body Received UITP Award Under Climate and Health Category क्या है UITP क्या होता है Union International Desk Transport Publics For Best Green Travel Initiative आपने सुना का Best Buses चलती है Mumbai में Best का full form क्या है ब्रिहन Mumbai Electric Supply and Transport तो Best जो है इसे मिला पुरसकार UITP का पुरसकार For Best Green Travel Initiative UITP is the most prestigious award in public transport और दूसरा FICCINA की Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry Received Award for Excellence in Smart Mobility Category तो FICCY को याने की Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry इसे मिला Smart Mobility Category के लिए Best Award for Excellence इसके साथ साथ बता दिया जाए कि Best Users 100% Digital Facility Ticketing and Tracking on App Target of 10,000 E-Buses by 2026 2026 तक 10,000 E-Buses का Target है To Run on 100% Renewable Energy तो इस तरीके से question frame किया जा सकता है Next है Who won the Men's and Women's Singles Grand Slam Titles at the French Open 2023 French Open 2023 में पूरुश और महिला एकल का हिताब किस ने जीता Option C Novak Djokovic और Ega Swetik सर्बिया के Novak Djokovic इनके बारे में कोई introduction देनी की ज़रूत नहीं है और Poland की Ega Swetik ने Men's and Women's Singles का हिता Men's and Women's Singles Novak Djokovic ने Casper Root को हराया था Norway के Casper Root है और Ega Swetik ने final में Carolina Mujova को हराया था ठीक है और ये जो था Grand Slam French Open ये Novak Djokovic के करियर का 23 Grand Slam है अब वो overall record से बस एक Grand Slam दूर है 24 Grand Slam का record है तो बस एक Grand Slam वो दूर है तो बात करें French Open तो ये इस बार का 127th edition था जिसे Roland Garros भी कहते है पैरिस में खेला जाता है मेंस डबल का खिताब जीता इवान डॉडिक और आस्टिन क्रैजे की ने वो मेंस डबल का खिताब जीता वैंग जीन्यू और शी सूवी मिक्स डबल का खिताब किस ने जीता टिम पुट्स एंड मियू काटो इस पूर्ट्स करेंट एफेट्स का एक वीडियो आया था चैनल पर उसे आप ज़रूर देख सकते हैं तो फ्रेंच ओपेन का 127 एडिशन था और जोकोवी का ये 23rd Grand Slam था करियर का नेक्स्ट है वर्ल डे अगेंस चाइड लेबर आबजर्वड एवरी एर उन तो हर साल वर्ल डे अगेंस चाइड लेबर कब आबजर्व किया जाता है Option D 12 जून को 12 जून को आबजर्व किया जाता है वर्ल डे अगेंस चाइड लेबर Theme क्या था Social Justice for All and Child Labor सबसे पहले 2002 में आबजर्व किया गया था International Labor Organization ILO के दोरा ILO का Headquarter का है जीनिवा में है और इसके Director General कौन है Gilbert Hongbo Next है India Signed Pact with which countries TKML for P75I Submarine Project तो किस देश के साथ समझोता गया आपन हस्ताक्षर साइन किया डील साइन किया हम आप कीजिए P75I Submarine Project के लिए इसका सही अंसरों का Option भी जर्मनी इंडिये का अलग-अलग deal अलग-अलग country से रहता है कुछ defense deal रहता है Russia से, कुछ France से, कुछ Germany से, कुछ USA से तो यह आपको याद रखना है तो Germany से Submarine Project के लिए deal किया गया Germany Defense Thyssen Group Marine System TKMS and Masgon Dock Ship Builders जो की Mumbai West Day MDL Signed Pact of 43,000 करोड for P75I P75I Project was signed in 2021 with 45,000 करोड by Ministry of Defense यह जो P75I Project इसको sign किया गया था 2021 में ही बात करें, Defense Secretary तो यह कौन है ग्रीधर आरामाने और Chief of Defense Staff कौन है अनिल चौहान As per Forbes 2023 Global 2000 List Reliance Industry Limited spotted best ranking from India at which rank तो Forbes का जो 2013 का Global 2000 List है Global 2000 Company List इसमें Reliance Industry सबसे बहतरीन performance किया है इंडिय के तरफ से तो कौन से rank पे रहा है R.I.L. Reliance Industry Limited इसका सही अंसर होगा Option C 45 Reliance Industry की ranking है 45 45 वे rank पे है पिछले साल 139 वे rank पे था तो 8 rank इसने अपग्रेट किया जंप किया Global 2000 List by Forbes Top 3 कौन कौन से है JP Morgan Saudi Aramco International Bank of China Among 2000 List 2000 कंपनियों में सबसे आदा USA Leads करता है 611 कंपनी के साथ Followed by China 346 कंपनी के साथ Cool भारत के 55 कंपनी इस लिस्ट में फीचर किये है जिसमें से टॉप है SBI rank 77 HDFC 128 ICIC 163 ONGC जो की महारत Public Sector Undertaking है 226 तो इसमें आप देखिए कि Best Performing Banks है HDFC, ICIC, SBI As per Global Slavery Index Which country topped with most modern Prevalent Slavery Nation तो Slavery यानि कि जो गुलामी का वो है सुचकांक है वैश्वी गुलामी का जो सुचकांक है इसमें कौन से देश टॉप पर रहा सबसे जहाँ Slavery Prevalent है Which nation is top Among the Global Slavery इसका सही अंसर होगा Option D North Korea North Korea Leads the country in the Global Slavery Index 2023 With highest Prevalent Slavery In the Nation अब डिटेल देखते हैं Conducted in 160 Nations Release by Australia-based Work-Free Education Top 5 Least Prevalent Nation की बारे में बात करें जहां सबसे कम Slavery है Least ये बात हो रहा है ये भी आपको ध्यान रखना है Switzerland में सबसे कम है Norway में उसके बाद Germany में उसके बाद Netherlands में और Sweden में तो ये 5 सबसे best है जहां की least Slavery है और जो top 5 nations With most prevalent Slavery जहां सबसे जादा Slavery है उसमें North Korea top पे है Eritrea Second पे Mauritania Third पे Saudi Arabia Fourth पे और तूर्किय फिफ्थ पे है Among the G20 Nations India top in Global Slavery Index अगर G20 की बात करें तो भारत Top पे है Global Slavery Index में Followed by China Russia, Indonesia and Turkey है तो ये सारी चीज़े आपको Index ranking में भी मैं बताऊंगा उसमें और डिटिल में जाएगा ये information Next है Which Indian Aerospace Firm Launched its first satellite AFR on SpaceX Transporter 8 Mission इसका सही answer होगा Option A Azista BST Ahmedabad-based startup है Defense Startup है इसका नाम है Azista BST इसने launch किया First satellite AFR AFR on SpaceX Transporter 8 Mission के लिए Which INS Indian Navy ship From Indian Navy Participated in Multilateral Naval Exercise Komodo 2023 Komodo 2023 में कौन से नाम से नाम शिप ने हिस्सा लिया भारत की तरफ से इसका सही answer होगा Option C INS Satpura INS Satpura Participated in Multilateral Exercise Komodo 2023 ये चौथा संसक्रान था Komodo का Held in Indonesia Indonesia में ये हुआ हर दो साल पे होता है 2014 से इसकी शुरुवात हुई थी कुल 36 देशों ने इसमें Participate किया था Navies of 36 Countries Participated in Exercise Komodo 2023 Which State Launched मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना इसका सही answer होगा Option D Madhya Pradesh इससे पहले भी एक योजनल लाँच किया था मुख्यमंत्री बहना योजना लाडली योजना 1000 पूरे 12 महिनों तक ये वोमेंस मतलब हर एज काटेगरी जो 68 से 60 उम्रवर के जो दारे में आती हूँ उनके खातों में जमा होगा Deposits of 1000 इच पर मंधिन 1.25 करोड बेनिफेश्री वोमें For Economic Dependence Health Nutrition Benefits and Family Support तो मद्धेपरदेश का ये स्कीम है मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना In Global DPI Summit DPI क्या है Digital Public Infrastructure Held recently Inde signed Memorandum of Understanding With How Many Countries कितने देशों के साथ MOU sign किया है भारत ने In the Global DPI Summit इसका सही अंसरों का option A चार देशों के साथ वो चार देश कौन-कौन से हैं Armenia, Sierra Leone, Surinam और साथ-साथ Antigua and Bermuda जो की केरिबियाई कंट्री है ये कहां हुआ था DPI Digital Public Infrastructure ये हुआ था पूने में For the Ease of Living Ease of Infrastructure Ease of Governance Ease of Economy इन सभी चीजों के लिए ये हुआ था Inagurated by Minister of Electronics and Information Technology With 9 other different countries 9 देशों के साथ लेकिन भारत ने MOU sign किया बस 4 देशों के साथ जो बाकी और 5 देशों कौन कौन से है Tanzania, Kenya, Sri Lanka, Malawi और Trinidad, Tobago तो कुल 9 देशों ने इसमें हिस्सा लिया था इस मीटिंग में इसका नामे DPI Digital Public Infrastructure Summit जो की पूने में हुआ था अब कुछ 1-9 देख लेते हैं से 15 जुन तक के बीच का जिसको मैंने औप्शन में नहीं रखा है पहला है West Bengal Industrial Development Corporation Amazon and Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry hosted an e-export heart e-export heart जो की मतलब export करने के लिए बिजनेस के लिए इसको कहा किया? Kolkata में The newly appointed DG Director General of BSF Nitin Agrawal Australia won the second ICC World Test Championship defeating India कहां खिला गया था? The Oval में खिला गया था Travis Head जो की Australia के Player of the Match रहें और 2021 से 23 तक के सीजन में सबसे अधा रन जो बनाया वो England के जो रूट ने 12th bilateral military exercise between Indian Maldives X Equivarin ये कहा हुआ उत्राखंड के चौबाटिया में भारत और मालिफ्स की भी जो मिलिटेक साइज है Equivarin ये 12 संस्क्रान था Hockey Women's Junior Asia Cup 8 पा संस्क्रान था भारत ने South Korea को हराया Japan में खिला गया था भारत का पहला ये टाइटल था World Blood Donor Day कब Observe किया जाता है 14 June को तो ये था 10 से 15 June तक की बीच का Current Effects और आप बाकी के दो वीडियो ज़रूर देखें 1 से 5 June और 6 से 10 June का Current Effects का वीडियो वीडियो देखने के लाब का धन्यवाद Thank you